है कि अधियों के लिए नील गाय वहाने के लिए काम में आएगा खेती में नुक्सान करती है उनके लिए तो अभी इसको हम चला के देखते हैं कि यह दोस्तों मशीन बनाने का सामाहिन गन मशीन जो की अभी हमने दिखाय था कि सानवाईयों के लिए तो यह हमने एक पाइप लिया चार इंची का वह एक फेटका है और जो दो इंची का पाइप है वह हमारा देड़ भड़का है और यह पीछे से कैप में हॉल किया है इसक पाइप है इसमें दो इंची का लगाने सामने से पीचे चार इंची बसा हुआ है इनको हमको अच्छी तरह से दो दोस्तों करना है जो की इसकी अंदर जो करवाइट होता है उसको डालने से और पानी डालने की साहता से जो होता है तो इसमें हम लगा देंगे यह लाइटर और जब लाइटर का इस्पारिंग होगा तो उससे इसमें होगा ब्लैस्ट तो उसका प्रेसर बहुत रहता है तो प्रेसर आगे पीछे नहां निकले यह डखने इनको अच्छी तरह से हम जोंट करेंगे चाहे किसी से भी करें इसका पाय जोंट करने वाला भी एक आता है इशा है इसको बंदल एक बार देखेंगा भाग जाएगा इसकी आवाज बहुत तेज होती है और इसको बहुत साबधानी से चलाना है यह हमारी गन मशीन मन के तैयार हो जाती है तो इसी बात काम को देहार रखना है दोस्तों इसमें लापरवाई नहीं करना है वह अच्छ पोद कि दोना है ने डालेले ऐस से तो इसको ब्रौक में इसको चलाएंगे आप के सामने और धेहते हैं करने करने के बाद में में ऐसको चलाएंगे अवाज रहता है कि वह यह बंद्रों को बखाने के लिए और खेत किसान भाईयों के लिए बहुत अच्छा है तो अभी हम आप अगर दोस्तों अगर आपने मनाया आपको लगता है इसका सपोर्ट सही नहीं है कि या कोई मिश्टिक हो सकती है तो इसको सपोर्ट दे के चला है दीवाल की साइट से ज्यादा प्रोब्लम ना हो सैप्टी रखें अपना जैसे कि मैं अभी आपको दिखाए हैं के दूस्तों तो प्लाल यह है कि जितना हो सके अपना साब दाहन से करना अच्छा है फिर में लेगें